नमस्कार दोस्तों, BJP ने बीफ एक्सपोर्ट करने वाली कंपनी से चंदा लिया है। बीफ एक्सपोर्ट करने वाली कंपनी मतलब गौमांस और BJP, ये दोनों वर्ड एक साथ सुनने में बड़ा ही डर लगता है। लगता है या तो आप मरने वाले हैं या आप मारने वाले हैं। ये वही BJP है जिसका आधार सनातन धर्म है। इसमें योगी आदित्यनाथ जैसे गोप्रेमी और मोदी अमित शाह जैसे हिंदूवादी नेता हैं। मतलब ऐसा है, इन पर तो पूरी दुनिया की लानत इकट्ठा करके पार्सल की जानी चाहिए। अगर ऐसी पार्टी को वोट दिया तो खुद को एक हिंदू आप कैसे कह सकते हो? कैसे गोमाता से आप नजरें मिला सकते हो? मतलब अब तो बात धर्म पर आ गई है, अब तो आपको जाग जाना चाहिए। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सारा बवासीर फैलाया हुआ है dhruv rathee जैसे लिबरांडुओं और leftists का। ये लोग कोई भी हिंदू विरोधी, BJP विरोधी टॉपिक पकड़ते हैं और खुले में हक देते हैं, और इनकी इन्हीं घटिया हरकतों की वजह से पूरी दुनिया में भारत की बदनामी होती है। और इनकी तादाद ऐसे बढ़ती जा रही है जैसे कि अमेरिका में जेंडर। मैं बाइनरी लिब्रांडू, मैं नॉन बाइनरी लिब्रांडू, मैं आदमी के शरीर में औरत, मैं औरत के शरीर में जानवर। मतलब इन्हीं लोगों की वजह से भारत का स्वच्छ भारत अभियान फेल हुआ था। तुम में से भी बहुत सारे लोगों ने बात सुनी होगी कि BJP ने एक बीफ एक्सपोर्ट करने वाली कंपनी से चंदा लिया है, और आधे से ज़्यादा लोगों ने इसे सच भी मान लिया होगा। क्यों? क्योंकि ये बात कही है Khan Sir और dhruv rathee जैसे समझदार लोगों ने। और Khan Sir भला कैसे गलत हो सकते हैं? ये बात तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आप खुद देख लो Khan Sir को कितना दर्द है गौ माता पर होने वाले अत्याचार से।
अब चुनाव में पैसे बहुत लगते हैं। देख रहे हैं इलेक्टोरल बॉन्ड, बीफ बेचने वाली, गाय भैंस का मीट बेचने वाली कंपनी ढाई ढाई सौ करोड़ रुपया चंदा दे रही है। कमाई कितना होगी सोचिए, आप सोचिए कितना गाय काटा होगा वो, कितना काटा होगा, आइडिया लगाइए बस। आस्था को तो अस्थमा करा दिया। आप सोचिए एक, एक गाय जो लोग बढ़िया गाय तो बीस पच्चीस हजार में मिल जाती है जी, जो दूध देने वाली गाय होती है बीस पच्चीस हजार में गांव में मिल जाती है। जिस गाय को काटता होगा तो बूढ़ होगी, बीमार होगी, उसको खूब से खूब बेचता होगा कितना, बीस पच्चीस, मान के चलिए बढ़िया गाय समझ बीस पच्चीस, कितनी हजार गाय काटा होगा तो उसको हजार दो हजार करोड़ का प्रॉफिट आया होगा। तो अब ना उतना चंदा दे रहे हैं।
Khan Sir ने पूरा गणित बता दिया कि एक गाय कितने की आती है, कितनी गाय मारी गई, कितने करोड़ का फ्रॉड हुआ। लेकिन एक जनरल स्टडीज के टीचर होते हुए भी ये ये नहीं पता कर पाए कि इंडिया गौ मांस को एक्सपोर्ट नहीं करता। देखो, कहने को तो ये टीचर हैं और मैंने भी इनकी बहुत सारी वीडियो देखी हैं, आपने भी देखी होंगी, सच में बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ
लेकिन यार यहाँ मैं पिघल गया।
यहाँ इन्होंने हक दिया। अगर जेएनयू के टीचर्स को छोड़ दें तो बहुत जिम्मेदारी वाला प्रोफेशन होता है एक टीचर का, और यहाँ पर Khan Sir है कि सिर्फ BJP से नफरत की वजह से कुछ भी अनाप शनाप बके जा रहे हैं। मतलब Khan Sir को अगर BJP से और मोदी जी से इतनी नफरत है, नहीं चाहते कि वो जीते, तो कम से कम सही मुद्दे और सच्ची बात तो लेकर आनी चाहिए।
यही बकवास dhruv rathee ने अपनी डिक्टेटर वाली वीडियो में किया था और तुम लोगों ने भी वो वीडियो देखा होगा। मतलब तुमने क्या, अब तक तो वो वीडियो हिटलर और स्टालिन ने भी देख लिया होगा और वो भी इसे ध्रुव टट्टी ही बुला रहे होंगे। लेकिन ये उसका काम है, इससे उसका घर चलता है। वैसे उसका घर तो आम आदमी पार्टी से भी चलता है, लेकिन आप उससे एक्सपेक्ट करते हो कि वो आधा सच और आधी बकवास करेगा, क्योंकि वो है एक प्रोपेगंडिस्ट। फैक्ट्स का बलात्कार करना उसका काम है, वरना लिबरांडो को मजा कैसे आएगा। पर Khan Sir से उम्मीद बिल्कुल नहीं थी कि BJP के विरोध के चक्कर में लोगों के मन में झूठा जहर घोलेंगे। और फिर आता है मोहम्मद जुबैर या मोहम्मद जुबियर। वैसे ऐसे छपरे को तो कोई भी सीरियसली नहीं लेता, क्योंकि ऐसे मुद्दों पर वो और उसकी so called fact checker agency Alt News लगातार और बदबूदार हकते रहते हैं। अब देखो, BJP को अलाना ग्रुप कंपनी ने चंदा दिया था, ये बात क्लियर है और सबको पता है। अलाना ग्रुप के बारे में अगर आप नेट पर जाकर सर्च करोगे तो ये भी लिखा आएगा कि वो बीफ एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन बीफ का मतलब सिर्फ गौमांस नहीं होता, बीफ में बफेलो का मीट भी आता है। और इंडिया के जिस बीफ एक्सपोर्ट की बात आप कहीं भी पढ़ते या सुनते हो वो बफेलो का मीट है, क्योंकि इंडिया की foreign trade policy में साफ साफ लिखा है कि इंडिया से गाय, बछड़े, बैल किसी का भी मीट एक्सपोर्ट करना इलीगल है। नीचे foreign trade policy का लिंक दिया है, चाहो तो जाकर खुद पढ़ सकते हो। और तो और जो बफेलो मीट एक्सपोर्ट किया जाता है उसके लिए भी बहुत सारे रूल हैं। ऐसे में जो मुंह फाड़ कर कहीं भी ये कह देते हैं ना कि इंडिया सबसे ज़्यादा गोमांस एक्सपोर्ट करता है, तो ऐसे लोगों को तुम सिर्फ यही कह सकते हो कि
चुप चुप हो जा, सातवीं फेल, चुप हो जा।
इंडिया में केरल, गोवा और कुछ नॉर्थ ईस्ट राज्यों को छोड़कर ज़्यादातर राज्यों में गोहत्या, गोमांस इलीगल है। India buffalo meat, sheep meat और गोट मीट एक्सपोर्ट करता है। और जिस कंपनी ने BJP को चंदा दिया है वो कंपनी भी इन्हीं जानवरों का मीट एक्सपोर्ट करती है। और सबसे बड़ी परेशानी भी यही है कि ज़्यादातर जनता जहाँ भी बीफ सुनती है सीधा गोमाता दिमाग में आ जाती है, और इसी का फायदा ये ध्रुव टट्टी जैसे लोग उठा रहे हैं। मतलब आप खुद सोचो, ये जो dhruv rathee इतना रिसर्च करके वीडियो बनाने की बात करता है, फैक्ट्स की बात करता है, क्या इसे ये बात पता नहीं होगी कि इंडिया जो बीफ एक्सपोर्ट करता है वो गाय का नहीं भैंस का मांस है? लेकिन अगर ऐसा बता दिया तो ना तो हिंदू BJP और मोदी से नफरत करेंगे और ना ही लिबरांडुओं के दिल को तसल्ली मिलेगी। मतलब मसाला कहाँ से आएगा वीडियो में जब तक BJP और हिंदुओं को नीचा ना दिखाया जाए। और ये जो dhruv rathee के दोगलेपने और हिंदू विरोधी होने की बात मैं कर रहा हूँ, ये कोई हवा में नहीं कर रहा। ऋषभ बिदूरी की एक वीडियो है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसने dhruv rathee को अच्छे से एक्सपोज किया है कि उसका क्या एजेंडा रहता है, कैसे उसका पूरा फोकस सिर्फ हिंदू और BJP के अगेंस्ट चलता है। और इसके बाद दूसरी बात, हमारे लिए, और यहाँ हमारे लिए से मतलब है हिंदुओं के लिए, इंडियन ब्रीड्स की जो गायें हैं वो माँ के समान होती हैं। इस तरह की जो जर्सी गायें हैं इनमें और भैंस में कोई अंतर नहीं है। ये बात सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन्हें लगता है कि हर गाय माता होती है। अब बात करते हैं उन लोगों की जो पशु प्रेमी है, जो कहेंगे कि भैंस या बकरे को ही क्यों मारना है, उनमें भी तो जान होती है। तो आप अपनी जगह बिल्कुल सही हो, बस उसी जगह रहो, क्योंकि सच्चाई यही है कि जिन लोगों को मीट खाना है वो मीट खाएंगे, उनके लिए पशु प्रेम वाली बातों का कोई मतलब नहीं है। खासकर कि दिया मिर्जा और।
जैसे वो लोग जो हर दिन मुर्गा खाते हैं, पर अगर होली पर आप कुत्ते को थोड़ा सा रंग भी लगा दो तो इनकी रूह कांप जाती है। तो सौ बातों की एक बात यह है कि यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर पर जितने भी dhruv rathee जैसे ज्ञानी महापुरुष बने बैठे हैं, इनका कोई भी वीडियो उठाकर एक बार क्रॉस चेक करके देख लेना, तुम्हें पता चल जाएगा कि ये कितने बड़े दगड़ दल्ले हैं जिनका काम सिर्फ हिंदू विरोधी एजेंडा चलाना है। जय हिंद, जय भारत।